हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक ज़बरदस्त ऑप्शंस बाइंग ट्रिक सीखने जा रहे हैं, जिसके बेसिस पे आप स्टॉक्स में ऑप्शंस में INTRADAY TRADING कर सकते हैं। और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि स्टॉक्स में आपको कब ऑप्शंस बाइंग करना है और कब ऑप्शंस बाइंग नहीं करना है, और आप किस तरीके से स्टॉक्स में ऑप्शंस बाइंग करके प्रॉफिट बना सकते हैं। तो चलिए इस कॉन्सेप्ट को सीखते हैं और समझते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका रिलायंस इंडस्ट्रीज का 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम क्या करने जा रहे हैं, हम INTRADAY TRADING करने जा रहे हैं ऑप्शंस में। तो जब भी हम INTRADAY TRADING करते हैं हम मोस्टली 5 मिनट या फिर 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला ही चार्ट लेते हैं। 15 मिनट से ऊपर टाइम फ्रेम में आपको नहीं जाना है और 5 मिनट से नीचे वाले टाइम फ्रेम में भी नहीं जाना, क्योंकि 5 मिनट से नीचे जाएंगे तो बहुत सारे फॉल्स सिग्नल आपको मिलेंगे और उसको फिल्टर कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। इसलिए INTRADAY TRADING के लिए बेस्ट आइडियल टाइम फ्रेम है 5 मिनट और 15 मिनट। इसी दो टाइम फ्रेम में मोस्टली लोग INTRADAY TRADING करते हैं और आपको भी प्रेफर करना है इसी टाइम फ्रेम में INTRADAY TRADING करना। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या उठता है कि हमने स्टॉक का सिलेक्शन किस बेसिस पे करना है, हम कौन सा स्टॉक का सिलेक्शन करेंगे, ये हमें कैसे पता चलेगा, और यही बिग क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्टॉक सिलेक्शन का क्राइटेरिया, हम स्टॉक्स क्यों सिलेक्ट करेंगे। तो इसके लिए दो पॉइंट बस आपको ध्यान रखना। पहला, उस स्टॉक का सिलेक्शन करेंगे जो कि आपका सपोर्ट के करीब ट्रेड कर रहा हो, यानी जिसका प्राइस सपोर्ट के करीब हो या फिर जिसका प्राइस आपका रेसिस्टेंस के करीब हो। यानी सिंपल, हम वैसे स्टॉक्स को पिक करेंगे जो कि आपका सपोर्ट के करीब ट्रेड कर रहा हो या फिर रेजिस्टेंस के करीब ट्रेड कर रहा हो। अब आपके मन में एक और क्वेश्चन आ रहा होगा कि सपोर्ट लेवल और रेजिस्टेंस लेवल का आइडिया हम कैसे लगाएंगे। तो इसके लिए दो तीन क्राइटेरिया है। सबसे पहले जो सिंपल क्राइटेरिया, आपको कहीं नहीं जाना, ऑप्शन चेन पे आ जाना। हम आ गए रिलायंस के ऑप्शन चेन पे। अगर आप यहाँ पे बात करें तो देखिए 2600 आपके लिए रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे 25 लाख से ज़्यादा हमें कॉल राइटर्स दिख रहे हैं। और इसके नीचे अगर हम बात करें तो लगभग 2500 आपका एक सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे अच्छे खासे लगभग 15.5 लाख के करीब क्या दिख रहे हैं, हमें पुट राइटर्स दिख रहे हैं। और यहाँ पे अगर हम चार्ट पे वापस आते हैं तो यहाँ पे अगर हम फोर्थ ऑफ नवंबर 2022 की बात करें, यानी फ्राइडे को बात करें, तो फ्राइडे को क्लोजिंग कहाँ पे दिया था, देख सकते हैं ये कैंडल पे क्लोजिंग हुआ था। और क्लोजिंग आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, यहाँ पे आपको 2594 के करीब यानी 2594 के करीब क्लोजिंग दिया था। और रेजिस्टेंस लेवल हमारे पास कहाँ था, 2600, ये रेजिस्टेंस लेवल है। यानी ये स्टॉक्स कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, ये स्टॉक्स आपका ट्रेड कर रहा है नियर रेसिस्टेंस। तो इस तरीके से हमने रिलायंस के स्टॉक्स को सिलेक्ट किया क्योंकि ये रेजिस्टेंस के करीब ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पे हमारा स्टॉक सिलेक्शन तो हो गया। अब यहाँ पे हमें ऑप्शंस ट्रेडिंग ट्रिक्स क्या अप्लाई करना, किस ट्रिक के बेसिस पे यहाँ पे हमें ट्रेड करना, वो समझने की जरूरत है। तो सबसे पहले प्राइस को हम कहाँ जाने देंगे, रेजिस्टेंस लेवल के करीब जाने देंगे, यानी 2600 के करीब, या फिर इस लेवल को टच करेगा प्राइस तो हम उसका वेट करेंगे। अब देखिए प्राइस आपका ऊपर गया है और इसने 2600 के लेवल को टच किया है, लेकिन जैसे उसके ऊपर गया यहाँ पे हमें क्या नहीं दिखे, यहाँ पे हमें ज़्यादा बायर्स एक्टिव नहीं दिखे हैं और प्राइस आपका नीचे आना शुरू कर दिया, यानी long tail at the top बनाए। Long tail at the top हमें क्या दिखा रहा है कि यहाँ पे सेलर्स का अच्छा खासा प्रेजेंस है और सेलर्स यहाँ पे अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है। और जब सेलर्स स्ट्रेंथ गेन कर रहा है तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो बायर्स हैं वो भी यहाँ पे थोड़े बहुत हमें कमजोर दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हमें दिख रहे हैं, हमें और ज़्यादा कंफर्मेशन चाहिए। और ज़्यादा कंफर्मेशन के लिए हम क्या करेंगे, हम ओ आई बिल्डअप का जो डेटा होता है हम उसकी मदद लेंगे। और ओ आई बिल्डअप का डेटा हमें कहाँ पे मिलेगा, ओ आई बिल्डअप का डेटा हमें मिलेगा धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे। यहाँ पे देख सकते हैं हमने रिलायंस के नवंबर फ्यूचर के चार्ट को ओपन किया है और फ्यूचर के चार्ट को ओपन करके आप यहाँ पे 15 मिनट बिल्डअप पे जाएंगे तो आपको ओ आई बिल्डअप दिख जाएगा और ये चीज़ आपको मिलेगा धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में। तो अगर आपका Demat account पहले से धन में है तो आप लॉगिन करके फ्यूचर चार्ट ओपन करके 15 मिनट बिल्डअप में देख सकते हैं। लाइव मार्केट में यहाँ पे ओ आई बिल्डअप आपको अपडेट होता हुआ दिखेगा। अगर आपका ट्रेडिंग और Demat account धन में नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप धन में फ्री में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं और इस डेटा का एक्सेस आप फ्री में कर सकते हैं और इसके बेसिस पे आप अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकते हैं। ये जो क्रूशियल डेटा है कहीं और नहीं दिया जाता है, जो कि आप धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में फ्री में अवेलेबल है। अब देखिए पहला 15 मिनट यहाँ पे इंडिकेशंस क्या दे रहा है, न्यूट्रल इंडिकेशंस दे रहा है, मतलब यहाँ पे हमें सेलर्स एक्टिव होते हुए नहीं दिख रहे हैं, लेकिन एट द सेम टाइम यहाँ पे हमें बायर्स का भी प्रेजेंस हमें नहीं दिख रहा है। मतलब क्या है कि ओ आई बिल्डअप हमें यहाँ पे रेसिस्टेंस नहीं प्रोवाइड कर रहा, मतलब हमें ट्रेड लेने से मना नहीं कर रहा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम टेक्निकल चार्ट को फॉलो करते हुए हम सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। और कब तक ट्रेड इनिशिएट करेंगे, जब तक कि ओ आई बिल्डअप में हमें क्या नहीं दिखे, हमें लॉन्ग बिल्डअप नहीं दिखे। जैसे ही हमें लॉन्ग बिल्डअप दिखेगा हम क्या करेंगे, इस ट्रेड से हम एग्जिट कर लेंगे। यानी ओ आई बिल्डअप को हमें रेगुलरली चेक करते रहना होगा। तो अब यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे जो सेल साइड की तरफ जाएंगे, इसके बाद एक रेड कैंडल बनते ही कंफर्मेशन हमें मिल गया, हम इस लेवल के आसपास, और ये लेवल कौन सा है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये लेवल आप देख सकते हैं 2600 के करीब है, तो यहाँ पे हमारा 2600 के करीब क्या होगा, सेल साइड की तरफ एंट्री होगा। यहाँ पे हम ऑप्शंस में बात करें तो 2600 के पुट ऑप्शंस को यहाँ पे हम बाई करेंगे। उसके बाद हमारा टारगेट क्या होगा, मैंने बताया था ओआई बिल्डअप हमें रेगुलरली चेक करते रहना, और ओआई बिल्डअप अगर हम चेक करते हैं तो देखिए 946 से 10 एम के बीच में यहाँ पे हमें लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिला है। तो यहाँ पे हम वापस से आते हैं टेक्निकल चार्ट पे, तो 945 के करीब वो डे और टाइम कौन सा 945 देख सकते हैं, इससे आगे हाँ ये टाइम रहा आपका लगभग 2580 के करीब प्राइस चल रहा है, यानी हमने 2600 के लेवल पे सेल किया था फ्यूचर्स की बात करें तो, और 2580 के करीब फ्यूचर्स में यहाँ पे हम निकलेंगे। यानी फ्यूचर्स में अगर आप ट्रेड करते हैं तो लगभग 20 पॉइंट का प्रॉफिट मिलेगा, और ऑप्शंस में अगर हम बात करें 2600 के पुट ऑप्शंस को बाई करते हैं तो लगभग इसका हाफ 10 पॉइंट का प्रॉफिट हमें कहाँ पे मिलेगा, हमें ऑप्शंस में भी मिलता हुआ दिख जाएगा। यानी इस तरीके से हम एक परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न आसानी से सिर्फ कुछ मिनटों में निकाल सकते हैं, ज़्यादा हमें वेट करने की भी जरूरत नहीं पड़ा, हमें INTRADAY में इतना ज़बरदस्त रिटर्न मिलता हुआ दिख रहा। तो यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने ज़्यादा कुछ नहीं किया है, बस स्टॉक का सिलेक्शन किया है, किस बेसिस पे, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के नज़दीक जो ट्रेड कर रहा है उसके बेसिस पे। फिर हम यहाँ पे एक ऑप्शन ट्रिक अप्लाई किए, रेजिस्टेंस लेवल करीब गया है तो हमने क्या देखा, ओआई बिल्डअप देखा, ओआई बिल्डअप से हमें सपोर्ट मिलता हुआ दिखा। फिर हमने टेक्निकल चार्ट को फॉलो करते हुए ट्रेड इनिशिएट किया, जैसे ही ओआई बिल्डअप पे हमें लॉन्ग बिल्डअप दिखा, हम यहाँ पे मार्केट से एग्जिट कर गए। आप चाहो तो और होल्ड कर सकते हो, लेकिन हम ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे, हम मार्केट से यहाँ पे निकल जाएंगे। तो इस तरीके से आप स्टॉक्स में ऑप्शंस बाइंग कर सकते हो। उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे हम आते हैं दूसरे एग्जाम्पल पे। दूसरा एग्जाम्पल हमारा आईसीआईसीआई बैंक का 5 मिनट वाला टाइम फ्रेम। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे भी फोर्थ ऑफ नवंबर 2022 को ये जो क्लोजिंग दिया आपका लगभग 905 के करीब क्लोजिंग दिया, देख सकते हैं। और यहाँ पे 900 के लेवल पे अगर हम बात करें तो काफी स्ट्रांग क्या डेवलप हुआ था, एक सपोर्ट लेवल डेवलप होता हुआ हमें दिखा है। मतलब यहाँ पे इसका जो प्राइस ट्रेड कर रहा है सपोर्ट लेवल के नजदीक ट्रेड कर रहा है, यानी वापस से आईसीआईसीआई बैंक हमारे रडार पे आ जाएगा, इसको हम अपने वॉच लिस्ट में ऐड करेंगे और हम नेक्स्ट डे यहाँ पे अपना ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे। अब नेक्स्ट डे यहाँ पे हमें क्या ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा, प्राइस अगर आपका 900 के लेवल को होल्ड किए रहता है, जैसे इस लेवल को ब्रेक करके नीचे चले जाएगा, यहाँ पे हम ट्रेडिंग अवॉइड कर देंगे क्योंकि जो हमारा सपोर्ट लेवल था वो ब्रेक होकर रेजिस्टेंस में कन्वर्ट हो गया, यानी प्राइस आपका सपोर्ट के नज़दीक नहीं रहा, तो जो हमारा सिचुएशन था वो थोड़ा सा उल्टा पड़ जाएगा।
तो उसको हम छोड़ देंगे। लेकिन जैसे ही ये 900 के लेवल को होल्ड किए हुए रहता है, हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ जाने के बारे में सोचेंगे। उसके बाद देखिए प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ है और गैप अप ओपन होके सबसे पहले 900 के लेवल को होल्ड किया और ट्रेड करा 910 के करीब। तो यहाँ पे हमारे पास एंट्री लेने का मौका है, लेकिन एंट्री लेने से पहले हमें क्या देखना, हमें देखना है ओआई का डाटा। और ओआई का डेटा हमें कहाँ पे मिलता है, धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में हमें आसानी से मिल जाता है। और ओआई के डेटा को अगर हम देखें तो पहला पंद्रह मिनट शॉर्ट बिल्डअप हो रहा था, यानी पहला पंद्रह मिनट हमें ट्रेड नहीं लेना। इन द मीन टाइम यहाँ पे हम ऑप्शन चेन को भी आपको दिखा देते हैं। ऑप्शन चेन में अगर आप देखें तो 900 के लेवल पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लगभग 22.5 लाख के करीब क्या दिख रहे हैं, पुट राइटर्स दिख रहे हैं। मतलब ये लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में डेवलप हो रहा है और इसके ऊपर प्राइस जाने का मतलब है कि अगला सपोर्ट लेवल, अगला जो हर्डल है वो 920 करीब है, यानी यहाँ से 20 पॉइंट और ऊपर प्राइस जा सकता है। तो जो हमारा टारगेट प्राइस रहेगा वो 920 के आसपास रहेगा, यानी यहाँ पे हम टारगेट प्राइस भी सेट कर सकते हैं ऑप्शन चेन के बेसिस पे, नहीं तो ओआई बिल्डअप को देख के भी जहां पे भी हमें शॉर्ट बिल्डअप दिखे तो हम यहाँ पे निकल जाएंगे। लेकिन पहला 15 मिनट हमें यहाँ पे ओआई बिल्डअप अलाउ नहीं किया था। उसके बाद हमने देखा कि 9:30 के करीब लॉन्ग बिल्डअप हुआ है और हमें बाई साइड की तरफ जाना है, यानी यहाँ से हमें ग्रीन सिग्नल मिल गया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहला 15 मिनट बाद यानी 9:30 के करीब हम बाई करेंगे, यानी यहाँ पे हम जो बाई साइड की तरफ ट्रेड लेंगे वो 910 के करीब बाई साइड की तरफ ट्रेड लेंगे। टारगेट प्राइस होगा आपका 920 और यहाँ पे अगर हम ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो 910 के कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हम बाइंग करना प्रेफर करेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। अब ऊपर साइड की तरफ गया, यहाँ पे long tail at the top बना है। Long tail at the top मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे जो बायर्स हैं वो काफी हद तक कमजोर हो गए हैं और यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो काफी हद तक हमें एक्टिव दिख रहे हैं। मतलब यहाँ पे हमें चार्ट बता रहा है कि यहाँ पे बायर्स कमजोर हुए हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना प्रॉफिट बुक करेंगे, यानी यहाँ पे हम प्रॉफिट में तो ज़्यादा हम रिस्क लेना नहीं चाहेंगे, हम प्रॉफिट बुक करके निकलेंगे, यानी लगभग 916 के आसपास हम क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक करेंगे। तो हमें यहाँ पे प्रॉफिट कितने पॉइंट का मिला, लगभग 6 पॉइंट का हमें प्रॉफिट मिला अगर हम फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं तो। वहीं अगर हम 910 के कॉल ऑप्शंस को बाई करते हैं तो हमें यहाँ पे लगभग 3 टू 5 पॉइंट का प्रॉफिट हमें वहां से भी मिलता हुआ दिख जाएगा, या नहीं तो 2 से 3 पॉइंट का प्रॉफिट तो आसानी से मिल जाएगा, 5 पॉइंट का प्रॉफिट मिलना मुश्किल है, 2 से 3 पॉइंट का प्रॉफिट मिल जाएगा। तो ऑप्शंस में भी कुछ ना कुछ हमें प्रॉफिट मिल जाएगा। तो यहाँ पे काफी हद तक हमारा ट्रेड सही नहीं हुआ, लेकिन फिर भी यहाँ पे हम नुकसान में नहीं है, हम अच्छे खासे प्रॉफिट में ही है। यहाँ पे अगर हम ओआई बिल्डअप की भी बात कर ले तो ओआई बिल्डअप भी आपको यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप ही दिखा रहा है, लेकिन हमें टेक्निकल चार्ट की मदद से क्या पता चल गया कि लॉन्ग बिल्डअप ज़्यादा देर तक टिकने वाला नहीं है, प्राइस आपका नीचे आना स्टार्ट हो गया। तो हम ओआई बिल्डअप और टेक्निकल चार्ट दोनों की मदद से अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को बढ़ा सकते हैं और इस तरीके से हम स्टॉक्स का सिलेक्शन करके उसमें हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।